दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan में आपका स्वागत है। मैं हूं उर्मिलेश। कर्नाटक के चुनाव में दोस्तों निर्वाचन आयोग, भारत का इलेक्शन कमीशन स्वयं एक विवादास्पद कैरेक्टर बनकर उभरा है। एक ऐसा निकाय, एक ऐसा संवैधानिक निकाय जिस पर सभी दलों को, समाज के सभी तबकों को भरोसा होता है कि वो एक न्यूट्रल एम्पायर की तरह इलेक्शन को कंडक्ट करेगा, कराएगा, लोगों को भरोसा देगा कि उनके उनकी चुनाव की जो पद्धति है वो कहीं से प्रभावित नहीं हो रही है, कहीं गलत ढंग से, किसी गलत वजह से उसे प्रभावित करने की कोई कोशिश नहीं कर रहा है, न धन कर रहा है, न बल कर रहा है। लेकिन दोस्तों इस चुनाव में जो इलेक्शन कमीशन का अपना कोड ऑफ कंडक्ट है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, उसका, उसके क्लास वन का सीधा वायलेशन, पहले ही क्लास का वायलेशन उस समय किया गया जब बजरंग बली के नाम पर चुनाव में वोट मांगा जाने लगा। और यह काम भारतीय जनता पार्टी के नीचे से ऊपर तक के तमाम नेता अभी भी कर रहे हैं, इंक्लूडिंग भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, जो कि स्वयं कई बार कर चुके हैं और अभी भी जारी है। दोस्तों जो आरपी एक्ट का सेक्शन 125 है वह भी धार्मिक प्रतीक, धार्मिक चरित्र या देवता या किसी भी देवी के नाम पर वोट मांगने के ऊपर प्रतिबंध लगाता है। उसके इस्तेमाल को वह मिसकंडक्ट मानता है। लेकिन न जाने क्यों अभी भी इलेक्शन कमीशन इस मामले में कोई हिदायत भी नहीं दे रहा है, कार्रवाई करने की बात तो दूर है। और दोस्तों एक बड़ी दिलचस्प बात आपको बताऊं, अभी दो दिनों पहले महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और शिवसेना के बड़े नेता उद्धव ठाकरे ने बड़े ही व्यंग्यात्मक ढंग से कहा कि उनके पिता बाला साहब ठाकरे को इसी निर्वाचन आयोग ने छह वर्षों के लिए चुनाव लड़ने से और मतदान का अधिकार होने से वंचित कर दिया था, सिर्फ इसीलिए कि यही क्लाज और यही एक्ट जो है उनके वायलेशन का उन पर आरोप लगा था। उन पर आरोप लगा था कि वो हिंदुत्व के आधार पर वोट मांग रहे हैं, धार्मिक प्रतीकों, धार्मिक नारों का इस्तेमाल कर रहे हैं अपने पक्ष में, अपने अपने उम्मीदवार के पक्ष में। वो स्वयं चुनाव नहीं लड़ रहे थे, एक उम्मीदवार के पक्ष में वो चुनाव प्रचार करने गए थे और उनको छह वर्ष के लिए वंचित कर दिया गया था मताधिकार के अधिकार से भी, सिर्फ लड़ने से नहीं।
तो इस पर उन्होंने व्यंग किया कि लगता है कि इलेक्शन कमीशन का और भारत के निर्वाचन प्रक्रिया के वे कानून अब नहीं रह गए हैं, हो सकता है कि उन कानूनों को अब खत्म कर दिया गया हो, लेकिन जब मैंने कानून की किताब देखी तो वो कानून बरकरार हैं। तो अपने आप में ये बहुत ही दिलचस्प व्यंग किया निर्वाचन आयोग पर एक ऐसे बड़े नेता ने जिसके पिता स्वयं वायलेशन के भुक्तभोगी रह चुके हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन इस व्यंग के बावजूद, एक बड़े नेता द्वारा व्यंग के बावजूद भी अभी कुछ नहीं कह रहा है। पूरे देश में इसकी चर्चा है, मीडिया में खासकर जो ऐसा मीडिया जो अभी भी लिखने पढ़ने और बोलने की कोशिश कर रहा है उसमें भी चर्चा है, लेकिन क्या मजाल की निर्वाचन आयोग बोले, अभी तक कुछ भी नहीं बोल रहा है। तो ये कर्नाटक के चुनाव की बड़ी दिलचस्प बात है। और दूसरी बात दोस्तों कि निर्वाचन जैसे जैसे मतदान की तारीख नजदीक आ रही है, कर्नाटक में अब चुनाव प्रचार बिल्कुल और रंगीन हो गया है। और रंगीन ये हो गया है कि अब Road Show पर ध्यान दिया जा रहा है। जब मैं आपसे बात कर रहा हूं दोस्तों शनिवार को, तो बेंगलुरु में जहां पर 25 सीटें मानी जाती हैं, 25 के आसपास 25-26 सीटें हैं और पूरे जिले में, और वहां पर बेंगलुरु के 13-14 सीटों के इलाके से उनको कवर करते हुए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का Road Show आज गुजर रहा है बंगलुरु में। और बंगलुरु की जनता में खासा इसको लेकर आकर्षण है। जाहिर है जो भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं उनमें काफी कुछ है। सड़क पर पीले रंग के फूलों की बरसात हो रही है। प्रधानमंत्री की गाड़ी जो है, जो इसमें बैठे हैं, कभी-कभी उसमें से बाहर निकलकर वो आ, निकलते हैं और अभिवादन करते हैं जनता का, वह भी पीली एकदम कर दी गई है, एकदम पीले लाल फूलों से भरी हुई है। तो ये Road Show का बड़ा ही दिलचस्प एक दृश्य है जो पूरी दुनिया में किसी भी इलेक्शंस में, भारत के चुनाव में ही इस तरह का Road Show नजर आता है, वो अपने आप में देखने लायक है। और पता ये चला है कि इसके जवाब में कांग्रेस पार्टी ने भी संभवतः कल बंगलुरु में एक बड़ा Road Show करने का फैसला किया है। हो सकता है कल ही हो, जैसा कि ज़्यादा चांसेज हैं। बल्कि ये भी पता चला है कि सोनिया गांधी ने अब तक कर्नाटक के चुनाव में कहीं पार्टिसिपेशन अपना दर्ज नहीं कराया था। सिर्फ नेहरू गांधी फैमिली से अब तक राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ही सामने आए थे, लेकिन कल संभवतः सोनिया गांधी के भी जनता से संवाद की संभावना है। हो सकता है कुछ देर के लिए वो किसी Road Show में भी जाएं, हो सकता है कि किसी रैली में भी भाग लें। तो कुल मिलाकर Road Show और रैलियों का ये आखिरी दौर है जब कर्नाटक के चुनाव में मतदाताओं को प्रभावित करने की हर संभव कोशिश की जा रही है। और दोस्तों, कांग्रेस पार्टी 40 परसेंट कमीशन को बिल्कुल नहीं छोड़ रही है। उसका कहना है कि कोई बजरंग बली करे, चाहे कोई कोई भी नारा दे, धार्मिक प्रतीक का इस्तेमाल करे, जो कि बिल्कुल वायलेशन है कानून का, लेकिन कर्नाटक की जनता भ्रष्टाचार से प्रभावित है, उससे आहत है, उससे कराह रही है और इसलिए वो 40 परसेंट कमीशन वाली सरकार के खिलाफ अपना अभियान इस चुनाव में भी जारी रखेंगे। और ये उसने एक प्रमुख नारा बना दिया है कि जनता 40 परसेंट कमीशन की सरकार को खारिज करे। अखबारों में विज्ञापन भी इसी शैली के छप रहे हैं। बहुत सारे अन्य मुद्दे भी कांग्रेस उठा रही है, जेडीएस भी उठा रही है। और जेडीएस अगर देखा जाए मैसूरू और मैसूर और मंड्या के इलाके में काफी अपनी मजबूत पकड़ बनाए हुए है। शुरू में ऐसा लगता था कि जेडीएस शायद आगे नहीं बढ़ पाएगी, लेकिन जेडीएस का जो अपना आधार है, खासकर वोकलिगा क्षेत्र में, वोकलिगा लोगों के क्षेत्र में, वहां उसका वर्चस्व अभी भी बरकरार दिखाई दे रहा है। तो ले देकर कर्नाटक का चुनाव बेहद दिलचस्प हो गया है। अब देखना है कि 10 तारीख तक इसमें क्या समीकरणों में फेरबदल होता है। लेकिन दलितों, ओबीसी, माइनॉरिटीज और लिंगायतों के भी एक सेक्शन का जो आ, मतदान मतदाता है वो काफी हद तक भारतीय जनता पार्टी से विक्षुब्ध है। अगर समुद्र तटीय कर्नाटक को छोड़ दिया जाए तो शेष इलाकों में दलितों, ओबीसीज का और अन्य तबकों का भी समर्थन विपक्ष को मिलता नजर आ रहा है। ऐसी खबरें कर्नाटक से हैं और मैंने जितने लोगों से टेलीफोन पर बात की इन क्षेत्रों के, लगभग इसी तरह के ऑब्जर्वेशंस उसमें दिए हैं और इसमें तरह-तरह के लोग थे, डाइवर्सिटी थी। जिन लोगों से मैंने बात की थी अलग-अलग डाइवर्स सोच और डाइवर्स सेक्शंस के लोग थे। तो दोस्तों ये है कर्नाटक पर मेरी टिप्पणी आज के NewsManthan में। और दूसरी जो टिप्पणी है दोस्तों वो बहुत ही भयानक एक तस्वीर पेश करती है हमारे मुल्क में शासन की, प्रशासन की, गवर्नेंस की। अक्सर भारतीय जनता पार्टी को आप नारा लगाते हुए देखते होंगे, भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं को नारा लगाते हुए देख, देखते होंगे। कर्नाटक के चुनाव में भी नारा लग रहा है डबल इंजन की सरकार, लेकिन मणिपुर में तो डबल इंजन की सरकार है। भारतीय जनता पार्टी के नेता कहते हैं कि उनके राज में दंगे नहीं होते हैं, उनके राज में फसाद नहीं होते हैं, लेकिन भाई मणिपुर में तो डबल इंजन के रहते हुए भयानक दंगा फसाद चल रहा है कम्युनिटीज के बीच में, समुदायों के बीच में। और यकीनन मैं आपको बताऊं कि मणिपुर का हाल यह है कि एक शांत एक समाज बिल्कुल पहले अगर देखा जाए जिस तारीख को यह घटना घटी, I think तेईस तारीख थी, है, तीन मई, सॉरी तीन मई, तीन मई से पहले माहौल बिल्कुल शांत था, लेकिन 19 अप्रैल 2023 को जब से हाई कोर्ट ने यह फैसला सुनाया कि वहां का जो मेइती समाज है उसको एसटी कम्युनिटी का यानी शेड्यूल्ड ट्राइब कम्युनिटी का दर्जा सरकार घोषित करे, तब से हाहाकार मचा हुआ है। और जो कुकी समाज के लोग हैं, नगा समाज के लोग हैं, जो वाकई ट्राइबल हैं और जो हिल हिल्स जो हैं मणिपुर की जो पहाड़ियां हैं उनमें रहते हैं, जिनके पास भौगोलिक एरिया तो बहुत है लेकिन पॉपुलेशन के हिसाब से वो बहुत कम है मणिपुर में। अगर मणिपुर के डेमोग्राफी को देखें और वहाँ की पूरी की पूरी आबादियों को देखें तो करीब करीब चौंसठ फीसदी जो तबका है आबादी का वो मैती समाज का है, जबकि करीब करीब साढ़े चौंतीस फीसदी जो तबका है वो कुकी और नगा समाज और अन्य समुदायों का है। तो ये जो लोग हैं ये करीब करीब 80 परसेंट जो जियोग्राफिया है, जो वहाँ की जो भौगोलिक एरिया है उसमें रहते हैं, और जबकि दूसरे जो तबके हैं जो कि काफ़ी आबादी में ज़्यादा हैं वो वैलीज में रहते हैं और उनको भौगोलिक एरिया उनको कम मिला हुआ है। इन दोनों के बीच में, इन दोनों समाजों के बीच में भयानक कॉन्ट्रडिक्शन पैदा कर दिया गया है और निस्संदेह डबल इंजन की सरकार की ऐसी विकराल विफलता हाल के दिनों में बहुत कम दिखाई पड़ी है। हालांकि अनेक जगहों पर विफलता दिखाई देती है, लेकिन ऐसी विफलता जिसको वो हमेशा क्लेम करते हैं कि उनके राज में कभी हिंसा दंगा फसाद नहीं होता है, लेकिन आप तो देख लीजिए सामुदायिक हिंसा हर जगह हो रही है। जहां जहां भारतीय जनता पार्टी का शासन है अनेक क्षेत्रों में आप देख सकते हैं, और मणिपुर तो प्रत्यक्ष उदाहरण है। इस कर्नाटक के चुनाव के दौरान भी देर, देर तक, काफी समय तक ऐसा लगता था कि केंद्र सरकार इस, इस पर सो रही है, इस पर चुपचाप है, लेकिन अब पता चला है कि होम मिनिस्टर साहब कर्नाटक के अपने प्रोग्राम में कटौती करके और अब मीटिंग कर रहे हैं। किसी तरह से समझाने बुझाने की कोशिश केंद्र की तरफ से राज्य के लोगों को हो रही है। अब देखा देख देखा जाना चाहिए कि क्या होता है, लेकिन दोनों तरफ से शुरू में ऐसा लगा था कि ये तहस नहस पूरी की पूरी वैली में और पहाड़ियों में भी हर जगह एक जलाने का, डराने का, पीटने का, मारने का, और हजारों लोग डिस्प्लेस कर दिए गए हैं। यहाँ तक कि जो डिस्प्लेस किए गए लोग हैं उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कारीगर हैं, जो अलग-अलग ढंग का काम करते हैं, उसमें यहाँ तक कि पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं।
तबाही मची हुई है। तो अपने ही मुल्क में ऐसा लगता है कि लोगों को शरणार्थी बना दिया गया है। और वैसे भी जो टेम्परामेंट है मौजूदा जो सत्ताधारी दल है, वो कभी एनआरसी की बात करता है, कभी किसी भी चीज, किसी और कानून की बात करता है, तो अपने ही देश में लोगों को पराया घोषित करता रहता है। इसका जो रिफ्लेक्शन है, इसका जो असर है, प्रभाव है, वो मणिपुर में दिखाई दे रहा है कि अपने ही समाज के लोग, अपनी ही जनता के बीच से इतने सारे झगड़े, इतने सारे फसाद हो रहे हैं कि लोग अपने ही हलकों में डिस्प्लेस होकर रहने के लिए अभिशप्त हो गए हैं और उनकी सुरक्षा का कोई बंदोबस्त नहीं है। तो दोस्तों, मणिपुर की घटना डबल इंजन की सरकार की डबल विफलता का एक बहुत ही शर्मनाक अध्याय आगे सामने लाता है हमारे। और तीसरी जो बिल्कुल आखिरी खबर आज की हमारी है, और वो है दोस्तों जनगणना। जनगणना हमेशा विवादों में रही है पिछले कई सालों से भारत में, और 2011 में जातिवार जनगणना जब से नहीं हो सकी, उससे उसके बाद से लगातार लोग प्रयास कर रहे करते रहे हैं अनेक क्षेत्रों में कि अगली जब भी जनगणना हो तो जातिवार जनगणना हो। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वादा करने के बावजूद इसे कर, कराने से साफ इनकार कर दिया और अब तो जनगणना ही नहीं हो रही है। जनगणना का जो 10 साल था वो 21 में पूरा हो गया। कोरोना दौर के कारण नहीं जनगणना हुई है, ठीक है, लेकिन बाद में तो कराई जा सकती थी। लेकिन जनगणना का कोई शेड्यूल घोषित नहीं किया गया है। मुझे लगता है कि दुनिया का ये अनोखा देश है, डेमोक्रेटिक कंट्री है, जहां जनगणना कराने के लिए कोई शेड्यूल पिछले दो सालों से सरकार घोषित नहीं कर पा रही है। मैं समझता हूं कि किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए, किसी रिस्पॉन्सिबल कंट्री के लिए भी ये बेहद बेहद खौफनाक, बेहद ही आपत्तिजनक है। लेकिन सरकार लोगों के जो जज्बात हैं, लोगों के जो विचार हैं, लोगों के जो सुझाव हैं, लोगों की जो शिकायतें हैं, उनको हमेशा नजरान नज़रअंदाज करने के अंदाज पर काम करती है। इस सरकार की सबसे बड़ी विशेषता ये है, वो जो सोचती है, ये मानती है कि सिर्फ सत्ताधारी पक्ष के लोग ही, दो चार लोग जो योजनाकार हैं वही सही समझ सकते हैं, दूसरों की कोई समझ नहीं है। तो ये जनगणना को लेकर काफी बाबेला मचा और बिहार में वहां की सरकार ने ये कहा कि ठीक है, राष्ट्रीय जनगणना अगर नहीं हो रही है तो हम अपने स्टेट में जातिवार जनगणना कराएंगे। लेकिन चूंकि वो राष्ट्रीय जो जनगणना आयुक्त का कार्यालय है, चूंकि जो रजिस्ट्रार जनरल का कार्यालय है, जो जनगणना का अधिकारी है, उसके मातहत चूंकि नहीं हो रही है, इसलिए उसको जनगणना ऑफिशियली नहीं कहा जा सकता। इसलिए राज्य सरकार ने बहुत समझदारी के साथ उसको एक सर्वेक्षण के तौर पे कराने का फैसला किया और दो चरणों में कराया। और वो उसका आखिरी चरण अभी बाकी ही था कि वहां के कुछ संगठनों ने, कुछ व्यक्तियों ने हाई कोर्ट में रिट दाखिल किया था, चैलेंज किया था और माननीय पटना हाई कोर्ट ने उस पर उस पर उस पर रोक लगा दी और कहा कि अभी फिलहाल आप न कराएं, अब जुलाई में डेट पड़ी है उस पर विचार करने के लिए। इस तरह जो आखिरी चरण का जो सर्वेक्षण था जातिवार जनगणना का बिहार सरकार द्वारा शुरू की गई, वो थम गया है और थम गया है। और इसको लेकर पूरे बिहार में जो उत्पीड़ित समाज के लोग हैं, जो पिछड़े लोग हैं, जो दलित लोग हैं, जो अन्य समाजों के लोग हैं, वे बेहद आक्रोशित हैं और बहुत एक समाज का छोटा हिस्सा ही इससे संतुष्ट नजर आता है। तो हाई कोर्ट की ये जो वर्डिक्ट है वो समाज में काफ़ी एक तरह से नए विवादों को जन्म दे रही है। अब देखना यह है कि जो मौजूदा बिहार की सरकार है, नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की अगुवाई वाली सरकार, वो इसको किस प्रकार ले जाती है। क्या सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के वर्डिक्ट को तत्काल चुनौती दी जाती है, या जो जनाक्रोश एक दिखाई दे रहा है बिहार की, बिहार के समाज में, आ, उसको वो किस तरह से खामोश करती है, किस तरह से लोगों को समझाती बुझाती है। मुझे लगता है कि एक बड़ा चैलेंज है बिहार में शासन प्रशासन के समक्ष, क्योंकि जातिवार जनगणना पर लोग न सिर्फ कन्विंस थे बल्कि बड़ा हिस्सा चाहता था समाज का, और अगर रेफरेंडम कोई करा ले तो आज भी जातिवार जनगणना के पक्ष में प्रचंड बहुमत बिहार में ही क्या पूरे देश में निकल आएगा। लेकिन सवाल इस बात का है कि चूंकि कोर्ट में ये मसला फैसला हुआ, कोर्ट में इस मसले का फैसला हुआ है, इसलिए उसको आप उसकी आलोचना उस प्रकार नहीं की जा सकती है कि ऐसा क्यों किया गया। हम मकसद पर जजमेंट के कुछ भी नहीं कह सकते, लेकिन निस्संदेह यह जजमेंट जो है इस आधार पर जरूर इस पर विचार किया जाना चाहिए कि ये राष्ट्रीय जो जनगणना आयुक्त का कार्यालय है, भले ही उसके मातहत न हो रही हो, लेकिन ऐसे सर्वेक्षण दूसरे प्रदेशों ने भी कराए हैं और उन पर कोई रोक नहीं लगी, कभी रोक नहीं लगी। जैसे आप देखिए जिस कर्नाटक में आज चुनाव हो रहा है उसमें भी पहले की सरकार, सिद्धारमैया की सरकार जनगणना करा चुकी है जातिवार, आ, लेकिन उस पर रोक नहीं लगी थी, लेकिन बिहार में रोक लग गई। तो एक ये आज बहुत महत्वपूर्ण और ज्वलंत खबर है इस सप्ताह की, इस पर हम चर्चा भविष्य में भी करेंगे। तो दोस्तों आज इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।